हेलो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि डिफेंस की तैयारी करने वाले जो भी एस्पिरेंट्स हैं, कैंडिडेट्स हैं, जो Indian Navy की तैयारी करते हैं, तो उनके लिए बहुत ही अपडेट एक आ रही है। तो Indian Navy की ऑफिशियल नोटिफिकेशन आई हुई है, जो कि ए ए यानी आर्टिफिशियल अप्रेंटिस और SSR senior secondary recruit की वैकेंसी आई हुई है। और ये वैकेंसी कब से भरी जाएगी और कब से आप सभी को इसका फॉर्म ऑनलाइन फिलअप होगा, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि इसकी ELIGIBILITY जो है इसकी यानी इस वैकेंसी की सब डबल ए यानी डबल ए जो है आर्टिफिशियल अप्रेंटिस 500 है और SSR 2000 वैकेंसी है। तो इसके लिए आप सभी को डबल ए के लिए एजुकेशन qualification क्या होना चाहिए, तो डबल ए के लिए टेन प्लस टू पास होना चाहिए, वो भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स से या इससे ज़्यादा मार्क्स आना चाहिए, सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स। किसमें, मैथ और फिजिक्स में। एटलीस्ट इसमें से कोई आपको एक सब्जेक्ट होंगे और वो सब्जेक्ट कौन से एटलीस्ट होने चाहिए, मैथ और फिजिक्स के साथ साथ आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी या कंप्यूटर साइंस, ये सब सारे इन कोई में से एक सब्जेक्ट आप सभी को चाहिए। SSR में अगर फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो आप सभी को टेन प्लस टू पास होना ज़रूरी है और मैथ और साइंस में भी इसमें से कोई एक में या इन दोनों सब्जेक्ट में आप सभी को चाहिए और साथ ही साथ आपको केमिस्ट्री, बायोलॉजी ये भी चाहिए, यानी दोनों की ELIGIBILITY एक ही है। अब इसके लिए एज कितने होने चाहिए, यानी वैसे कैंडिडेट जिनके एज कितने के बीच होने चाहिए, एक अगस्त 2002 से लेकर 31 जुलाई 2005 के बीच में होने चाहिए, इन्हीं के बीच उन कैंडिडेट्स का जो डेट होने चाहिए। अब ये देखिए, ये सब बेसिक पहले पे जो है अलाउंस है कि उनको कितना जो बेसिक पे अलाउंस मिलता है, फिर से ये प्रमोशन ये सब सारा चीज़ जो है। अब आइए थोड़ा सा और जान लेते हैं आगे कि हम लोग को कैसे यहाँ तक आप सभी को ELIGIBILITY करने के बाद आप सभी को कैसे यहाँ मिलेगा। शॉर्टलिस्ट होंगे, शॉर्टलिस्ट ऐसे कैंडिडेट होंगे जो कि based on aggregate percentage obtained physics, mathematics at least one three subject, यानी अब शॉर्टलिस्ट लोगों को कैसे बुलाया जाएगा, वैसे लोगों को जो भी मैथ और फिजिक्स में मार्क्स लाने के साथ साथ इन दोनों में तो अनिवार्य है ही, साथ ही साथ केमिस्ट्री, बायोलॉजी इन सब्जेक्ट में से जो भी क्वालिफाइंग मार्क्स लाएंगे वो shortlist will be carried out state wise, जो भी क्या होंगे स्टेट वाइज यानी राज्य के अनुसार से उनको चयनित किया जाएगा, वो भी four times the number of vacancy, जितनी वैकेंसी है यानी 500 वैकेंसी है तो जितनी वैकेंसी से फोर टाइम्स बुलाया जाएगा और 2000 वैकेंसी है तो उनके फोर टाइम्स बुलाया जाएगा। The cut off marks may vary from state to state vacancy to be allotted in a state wise manner, जो भी स्टेट वाइज से के अनुसार वैकेंसी दी गई उसके अनुसार से कट ऑफ भी अलग अलग होगा। और the shortlist candidate would be issue call off letter for a written examination and PFT, और उसी को बुलाया जाएगा रिटन एग्जामिनेशन एंड पीएफटी के लिए जिनका शॉर्टलिस्ट होगा, यानी मार्क्स के अनुसार से उनको किया जाएगा।
अब ये क्या होगा, रिटन एग्जामिनेशन, यानी रिटन एग्जामिनेशन जो होगा डबल ए और एस एस आर के लिए दोनों के लिए एक ही एग्जामिनेशन होगा और ये एग्जामिनेशन बाइलिंगुअल होंगे, यानी दोनों लैंग्वेज में होंगे, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, और ऑब्जेक्टिव टाइप। अब क्वेश्चन पेपर आपको कैसे होंगे, क्वेश्चन पेपर में चार खंड होंगे, यानी फोर सेक्शन होंगे। इंग्लिश से सवाल पूछे जाएंगे, साइंस से पूछे जाएंगे, मैथमेटिक्स से पूछे जाएंगे और जनरल अवेयरनेस से भी पूछे जाएंगे। तो जैसा कि आप सारे सिलेबस को जो भी इनमें अलग-अलग दिया गया है, आप सिलेबस को विधिवत रूप से देख सकते हैं। आप सभी को अगर सिलेबस जानना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर कीजिए, आप कमेंट कीजिएगा, मैं सिलेबस पे एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो उसके बाद जो भी कैंडिडेट्स यहाँ से क्या होंगे उनको एक घंटा दिया जाएगा और ऑल कैंडिडेट्स रिटन एग्जामिनेशन के बाद उसके बाद PFD on the same day, उसी दिन जिस दिन उन लोग का रिटन एग्जामिनेशन होगा उन्हीं उसी दिन पीएफटी भी होगा। पीएफटी मतलब कहे तो physical fitness test, physical fitness test यानी उन लोग का होगा जो उन लोग का क्या होगा 1.6 किलोमीटर यानी 1600 kilometre, 1600 sorry my dear friends 1600 metre जो है वो कितना में करना है आप सभी को 7 मिनट में करना है, यानी 7 मिनट में आप सभी को 1600 दौड़ लगानी है। उसके बाद 20 उस उठक बैठक करना है और 10 पुशअप करना है आपको। Candidate undergoing PFT will do so there at own risk. Candidate जो भी है अपना ये सब सारा जो भी फिजिकल करेंगे अपने रिस्क पर। तो ये सब सारा चीज़ आप सभी को करना है। अब ये है जो भी लोग अपने परफॉर्मेंस के अनुसार सारा चीज़ करेंगे तो उन लोगों को a top six six hundred candidates यानी 500 जो वैकेंसी है उसके लिए 600 कैंडिडेट्स को अप्रोक्स जो है भेजा जाएगा आईएनएस चिल्का। और जो एसएसआर ये भी जो है 2500 जो है उन लोगों को भी ऐसा चीज़ को भेजा जाएगा। तो ये सब सारा चीज़ जो है, आइए अब जो भी चीज़ मिनिमम हाइट जो है 157 है, तो इन सब चीज़ों से आप जान सकते हैं और समझ सकते हैं कि आप अगर आपके पास ये सब सारी चीज़ हैं तो आप इसमें ज़रूर इस वैकेंसी में आप जो बहाली आई हुई है Indian Navy की, इसमें आप कर सकते हैं फॉर्म फिलअप। अब सबसे बड़ी बात यह है कि ये फॉर्म फिलअप कब से कब होंगे तो इसके बारे में जान लेते हैं। तो फॉर्म फिलअप जो होंगे ये हमारे ऑनलाइन मोड में होंगे और ये 29 मार्च 2022 से लेकर 5 अप्रैल 2022 को होंगे। तो 29 मार्च 2022 से 5 अप्रैल 2022 को ये फॉर्म फिलअप खुल जाएंगे और आप जैसे ही फॉर्म फिलअप अप्लाई खुलता है तो आप उसके, उसके बहुत जल्द में ही फॉर्म भर दें, क्योंकि फॉर्म भरने की एक सप्ताह दिया गया है जो कि बहुत ही कम है। तो आप सभी फॉर्म बहुत जल्द भर दीजिएगा। और जो भी फॉर्म है ये क्या है कि आप सभी को ये सब सारा चीज़ दिया जाएगा, जो कि फोटोग्राफ आप सबको सभी को अच्छा क्वालिटी में कलर फोटोग्राफ करना है, जो कि ब्लू बैकग्राउंड होना चाहिए। और एप्लीकेशन में भी uploaded from common service centre, जो भी सीएससी वसुधा केंद्र है इन केंद्रों के पास से आप इस चीज़ को भर पाएंगे। और इनकी फिक्स प्राइस साठ रुपये प्लस जीएसटी है, यानी साठ रुपये और प्लस में जो भी इसके अनुसार जीएसटी लगेगी उन चीज़ को आप सभी को देना होगा। तो इसके बारे में ज़्यादा और जानकारी प्राप्त करने के लिए यानी सिलेबस जानने के लिए आप सभी हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, तो मैं इसके अतिरिक्त आपको सिलेबस बता दूंगा।
और ऐसे ही लगातार वीडियो को देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, जो कि आप सभी जानते हैं कि लास्ट डेट ऑनलाइन एप्लीकेशन पाँच अप्रैल है और शुरू हो रही है उनतीस मार्च को ये फॉर्म शुरू हो जाएगा। तो <clears throat> आप सभी इस फॉर्म को ज़रूर भरें और ज़्यादा से ज़्यादा जो भी है इस वीडियो को शेयर करें ताकि सभी लोग इस नोटिफिकेशन को समझ लें और जान जाए। धन्यवाद।